जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel R1 GK study में। इस वीडियो में हम जानेंगे इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में। किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सारे प्रश्न आपको महत्वपूर्ण होने वाले, लगभग आपको 100 एमसीक्यू देंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि हमारे चैनल पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका सबसे पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एक, मूर्ति पूजा का प्रारंभ माना जाता है किस काल से? तो कुषाण काल से आपको मूर्ति पूजा का प्रारंभ आपको माना जाता है। नेक्स्ट है आपको निम्न में से किसने मानसून की आपको खोज की है? तो हिप्पेल्स ने आपको मानसून की खोज करी है। नेक्स्ट है आपको भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री आपको कौन बनी थी? तो इंदिरा गांधी। इतिहास के सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। 100 आपको एमसीक्यू दिए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपको डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के आपको लेखक कौन है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया के पुस्तक के लेखक हैं आपको जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है आपको अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो कल्पना चावला। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला हैं आपको कल्पना चावला। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह द्वितीय आपको भारत का अंतिम मुगल शासक आपको बहादुर शाह द्वितीय है। नेक्स्ट है आपको भारतीय संविधान के निर्माता आपको कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आपको भारतीय संविधान के ये निर्माता हैं। नेक्स्ट है आपको भारत में प्रसिद्ध प्राचीन बौद्ध गुफा परिसर का क्या नाम है? जो महाराष्ट्र में प्रसिद्ध आपको प्राचीन बौद्ध गुफा का नाम है आपको अजंता की गुफाएं। नेक्स्ट है आपको भारत के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति आपको कौन है? जो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे और दूसरे राष्ट्रपति थे आपको डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। नेक्स्ट है आपको ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो कर्णम मल्लेश्वरी। आपको ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है आपको कर्णम मल्लेश्वरी। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर, श्रीनगर की स्थापना किस शासक ने आपको की थी? तो अशोक ने। श्रीनगर की स्थापना आपको अशोक ने की है। नेक्स्ट है आपको किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो इंद्र देवता के लिए आपको ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है आपको प्राचीन भारत में निष्क नाम से क्या जाने जाते थे? तो स्वर्ण आभूषण को निष्क नाम से जाने जाते थे प्राचीन काल में।
नेक्स्ट है आपको अलाई दरवाज़ा का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। बीबीआई प्रश्न है आपको अलाई दरवाज़ा का निर्माण आपको किस सुल्तान ने करवाया है? तो अलाउद्दीन खिलजी। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं आपको पतंजलि। उपनिषद पुस्तक किसके संबंधित है आपको? उपनिषद पुस्तकें आपको किससे संबंधित है? तो दर्शन से। नेक्स्ट हो जाएगा आपको महावीर की माता आपको कौन थी? तो महावीर की माता आपको त्रिशला थी। नेक्स्ट है आपको प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन था? तो नालंदा विश्वविद्यालय आपको प्राचीनतम विश्वविद्यालय है आपको नालंदा विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है आपको भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो जमाली। याद रखेंगे फ्रेंड्स, भगवान महावीर के प्रथम शिष्य आपको जमाली थे। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर 20, तैमूर लंग ने किस वर्ष में भारत पर आपको आक्रमण किया था? इंपॉर्टेंट है, तो तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में तैमूर लंग ने आपको भारत पर आक्रमण किया है। नेक्स्ट है आपको लोधी वंश के संस्थापक आपको कौन थे? तो बहलोल लोधी आपको लोधी वंश का आपको संस्थापक था। नेक्स्ट है आपको महमूद गजनी किस वंश का आपको शासक था? तो यामिनी वंश के शासक थे आपको महमूद गजनी। शून्य की खोज आपको किसने की है? तो आर्यभट्ट ने आपको शून्य की खोज किसने करी है? तो आर्यभट्ट। किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले आपको किया था? तो मेगास्थनीज वह विदेशी हैं जिन्होंने भारत का दौरा आपको सबसे पहले किया था। नेक्स्ट है आपको किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक आपको कहा जाता है? तो किस व्यक्ति को? तो हर्षवर्धन को द्वितीय अशोक आपको कहा जाता है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर, हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया था? तो प्रयाग में हर्षवर्धन ने अपनी धार्मिक सभा करी है। नेक्स्ट प्रश्न है आपको बाणभट्ट किस सम्राट के द-, राज दरबारी आपको कवि थे? जो बाणभट्ट है आपको हर्षवर्धन के राज दरबारी आपको कवि थे। नेक्स्ट प्रश्न है आपको किस देश को यूरोप का मरीज आपको कहा जाता है? तो तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता है, तुर्की को। नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा आपको जर्मनी का एकीकरण आपको कब पूरा हुआ था? तो 1871 ईस्वी में जर्मनी का आपको एकीकरण हुआ है 1871 ईस्वी में। नेक्स्ट है आपको एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ था? सत-, 1707 में आपको एक्ट ऑफ यूनियन जो है वो आपको पारित हुआ था। नेक्स्ट है आपको नई आर्थिक नीति नेप का जन्मदाता है आपको लेनिन। याद रखेंगे फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नई आर्थिक नीति नेप का जन्मदाता आपको लेनिन है। नेक्स्ट है आपको लेनिन ने नई आर्थिक नीति की घोषणा आपको कब की थी? तो 1921 ईस्वी में लेनिन ने आपको नई आर्थिक नीति की जो घोषणा करी है। नेक्स्ट प्रश्न है आपको लाल सेना का गठन किसने आपको किया था? तो ट्रस्की ने आपको लाल सेना का गठन आपको ट्रस्की ने किया है।
नेक्स्ट प्रश्न है आपको, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की है? तो मैकाले ने आपको भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने करी है? तो मैकाले ने। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए कौन सा जनरल आपको उत्तरदायी है? तो जनरल डायर आपको जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जो उत्तरदायी है वो जनरल डायर। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, प्रथम मैसूर युद्ध किन किनके बीच आपको लड़ा गया था? तो ब्रिटिश और हैदर अली के बीच प्रथम मैसूर का युद्ध आपको लड़ा गया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने लगाया गया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा पर प्रतिबंध आपको लगाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपको, किस वर्ष में म्यांमार भारतवर्ष से अलग हुआ था? म्यांमार आपको उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में भारतवर्ष से आपको अलग हो गया था। फ्रेंड्स याद रखेंगे, बीबीआई प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, जलियांवाला बाग की दुर्घटना किस सन में हुई है? तो 1919 ईस्वी में, 13 अप्रैल 1919 ईस्वी में आपको जलियांवाला बाग की दुर्घटना हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, 1911 तक बिहार निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत था? तो बंगाल महाप्रांत के अंतर्गत था आपको 1911 तक आपको बिहार। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के आपको संस्थापक कौन थे? तो सर सैयद अहमद आपको अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के ये संस्थापक थे। नेक्स्ट है आपको, चौरी चौरा कांड किससे संबंधित है? तो असहयोग आंदोलन से संबंधित है चौरी चौरा कांड। नेक्स्ट है आपको, प्रथम जैन संगीत कहाँ पर हुई थी? तो पाटलिपुत्र में 300 ईसा पूर्व में। फ्रेंड्स याद रखेंगे, पाटलिपुत्र 300 ईसा पूर्व में आपको प्रथम जैन संगीत आपको हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, प्रथम बौद्ध संगीत आपको कब हुई थी? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ पे? तो राजगृह में प्रथम बौद्ध संगीत हुई थी। और द्वितीय बौद्ध संगीत आपको कहाँ पर हुई है? तो वैशाली में तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में आपको द्वितीय बौद्ध संगीत आपको हुई थी। नेक्स्ट है आपको, किसे भारत का आइंस्टीन आपको कहा जाता है? तो नागा अर्जुन को भारत का आइंस्टीन आपको कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बी एच यू के संस्थापक थे आपको मदन मोहन मालवीय। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के जो संस्थापक हैं मदन मोहन मालवीय। नेक्स्ट है आपको, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन आपको स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे।
नेक्स्ट है आपको लंदन में इंडिका हाउस की स्थापना आपको किसने की है? तो श्यामजी कृष्ण वर्मा ने आपको लंदन में इंडिया हाउस की जो आपको स्थापना करी है वो श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। इस नगर को सिराजे हिंद आपको कहा जाता है। वीवीआई प्रश्न है, तो जौनपुर को सिराजे हिंद के नाम से जाना जाता है। सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट है आपको गुरु गुलरुखी के नाम से कौन जाना जाता था? तो सिकंदर लोदी को गुलरुखी के नाम से आपको जाना जाता था। नेक्स्ट है आपको सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ की रचना आपको किसने की थी? तो आर्यभट्ट ने आपको सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ की रचना करी है। प्रश्न है आपको अभिज्ञान शकुंतला के लेखक कौन थे? अभिज्ञान शकुंतला के लेखक हैं आपको कालिदास। नेक्स्ट है आपको जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार कौन थे? तो महावीर स्वामी। फ्रेंड्स याद रखेंगे जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार हैं आपको महावीर। नेक्स्ट है आपको भारत एक राष्ट्र नहीं दो राष्ट्र है, यह कथन आपको किसका था? तो मोहम्मद अली जिन्ना का कथन है, भारत एक राष्ट्र नहीं दो राष्ट्र है। नेक्स्ट हो जाएगा आपको बक्सर का युद्ध आपको कब हुआ था? बक्सर का युद्ध आपको सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध आपको लड़ा गया था। नेक्स्ट है आपको टीपू सुल्तान की मृत्यु आपको कहाँ पर हुई है? तो श्रीरंगपट्टनम में टीपू सुल्तान की आपको मृत्यु कहाँ हुई है? तो श्रीरंगपट्टनम में। नेक्स्ट प्रश्न है आपको अंग्रेजों का सबसे अधिक विरोध किसने किया था? तो मराठों ने। अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध आपको मराठों ने किया है। नेक्स्ट है आपको वास्को डिगामा भारत कब आया था? तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डिगामा है वो भारत आया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपको वास्को डिगामा कहाँ का रहने वाला था? तो फ्रेंड्स पुर्तगाल का रहने वाला था वास्को डिगामा। नेक्स्ट प्रश्न है आपको अंग्रेज़ों ने अपनी प्रथम फैक्ट्री आपको कहाँ लगाई है? तो सूरत में। सूरत में अंग्रेज़ों ने आपको अपनी प्रथम फैक्ट्री जो लगाई थी वह सूरत में। नेक्स्ट है आपको भारत के समुद्री मार्ग की खोज आपको किसने की थी? फ्रेंड्स याद रखेंगे वास्को डिगामा ने भारत के समुद्री मार्ग की खोज करी है। नेक्स्ट प्रश्न है आपको तृतीय कर्नाटक युद्ध की संधि का क्या नाम था? तो पेरिस की संधि। तृतीय कर्नाटक युद्ध की संधि का जो नाम था वो पेरिस संधि। डचों ने गोवा पर आक्रमण आपको कब किया था? तो सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में डचों ने आपको गोवा पर आक्रमण करा है।
नेक्स्ट हो जाएगा आपको जहांगीर ने किसे खान की उपाधि दी थी? तो हॉकिंस को। जहांगीर ने आपको खान की उपाधि जो है वो हॉकिंस को दी थी। नेक्स्ट प्रश्न है आपको भारत का कौन सा नगर द्वीप निर्मित है? तो मुंबई। फ्रेंड्स भारत का कौन सा नगर द्वीप पर निर्मित है? तो मुंबई आपको द्वीप पर निर्मित है। नेक्स्ट प्रश्न है आपको अंग्रेज़ों ने पहली फैक्ट्री कब लगाई थी? तो 1612 ईस्वी में अंग्रेज़ों ने अपनी पहली फैक्ट्री लगाई है 1612 ईस्वी में। नेक्स्ट है आपको आर्यों का मुख्य पेय पदार्थ क्या था? तो आर्यों का मुख्य पेय पदार्थ था सोमरस। नेक्स्ट प्रश्न है आपको महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में कहाँ हुआ था? तो कुंडग्राम, जो वर्तमान में अभी वैशाली है, कुंडग्राम में। नेक्स्ट है आपको गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो पाँच ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का आपको जन्म हुआ था। नेक्स्ट है आपको गौतम बुद्ध का बचपन का क्या नाम था? तो सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम आपको सिद्धार्थ था। नेक्स्ट प्रश्न है आपको गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति आपको कहाँ हुई थी? तो बोध गया में गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया है? तो सारनाथ में। फ्रेंड्स याद रखेंगे गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश आपको कहाँ पर दिया था? तो सारनाथ में। प्रश्न है आपको भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो सैयद अहमद खान ने भारत में आपको पहला समाचार पत्र शुरू किया था। नेक्स्ट है आपको लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इब्राहिम लोधी। लोधी वंश के अंतिम शासक हैं आपको इब्राहिम लोधी। नेक्स्ट प्रश्न है आपको प्रथम जैन संगीत कहाँ आयोजित की गई? जो आपको प्रथम जैन संगीत है वो कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो पाटलिपुत्र में। जो प्रथम आपको जैन संगीत कहाँ आयोजित की गई थी? तो पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपको किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? आपको तो चोल शासक के पास एक शक्तिशाली आपको नौसेना थी। नेक्स्ट प्रश्न है आपको किस मुगल शासक को आलमगीर आपको कहा जाता था? तो औरंगजेब। फ्रेंड्स याद रखेंगे औरंगजेब मुगल शासक को आलमगीर के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है आपको शहीद आजम उपाधि किसे सम्मानित किया गया था? तो भगत सिंह को शहीद आजम की उपाधि से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है आपको महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने हेतु किस भाषा का प्रयोग किया था? तो पाली भाषा का प्रयोग करा है महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश में। नेक्स्ट प्रश्न है आपको गौतम बुद्ध के पत्नी तथा पुत्र का क्या नाम है?
तो यशोधरा उनकी पत्नी का नाम था और पुत्र का नाम आपको राहुल था। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस पेड़ के नीचे हुई है? तो पीपल के वृक्ष के नीचे। नेक्स्ट है आपको, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति आपको कहाँ पर हुई थी? तो बोध गया में। फ्रेंड्स याद रखेंगे, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति आपको बोध गया में हुई है। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, कुतुब मीनार के कार्य को किस शासक ने पूरा करवाया था? तो इल्तुतमिश ने आपको कुतुब मीनार के कार्य को पूरा किसने करवाया है? तो इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, सिकंदर किसका शिष्य था? तो अरस्तु का शिष्य था आपको सिकंदर। नेक्स्ट है आपको, सिकंदर का सेनापति कौन था? पीबीआई प्रश्न है, तो सेल्यूकस निकेटर आपको सिकंदर का सेनापति था। नेक्स्ट है आपको, गुप्त वंश का प्रथम सम्राट कौन बना था? तो चंद्रगुप्त प्रथम आप तो गुप्त वंश का प्रथम सम्राट था चंद्रगुप्त प्रथम। नेक्स्ट है आपको, इनकलाब का नारा आपको किसने दिया था? तो मोहम्मद इकबाल ने आपको इनकलाब का नारा दिया है। नेक्स्ट है आपको, हरिसेन किसके दरबार में कवि थे? तो समुद्रगुप्त के दरबार में कवि थे हरिसेन। नेक्स्ट है आपको, गुप्त काल में स्वर्ण मुद्राओं को क्या कहा जाता था? तो दिनार कहा जाता था स्वर्ण मुद्राओं को गुप्त काल में। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, हड़प्पा निवासी किस प्रमुख धातु से अपरिचित थे? तो लोहा से। जो हड़प्पा निवासी थे किस प्रमुख धातु से अपरिचित थे? तो लोहा से। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो हड़प्पा भारत का सबसे पुराना शहर है आपको। नेक्स्ट है आपको, भारत की आर्थिक राजधानी क्या है? तो मुंबई शहर को भारत की आर्थिक राजधानी आपको कहा जाता है। नेक्स्ट है आपको, जैन धर्म के प्राचीन आगम ग्रंथों की भाषा थी आपको प्राकृत। जैन धर्म के प्राचीन आगम ग्रंथों की जो भाषा है वो प्राकृत थी। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, मयूर सिंहासन आपको किसने बनवाया था? तो शाहजहां ने मयूर सिंहासन उन्होंने बनवाया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, शाहजहां की बेगम का क्या नाम था? तो मुमताज था शाहजहां की बेगम का नाम। नेक्स्ट है आपको, वैदिक काल में यव किससे कहा जाता था? तो जौ को वैदिक काल में आपको यव कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है आपको, दिलवारा के प्रसिद्ध जैन मंदिरों को बनवाया था। जो दिलवारा के प्रसिद्ध जैन मंदिर है वो किसने बनवाया था? तो सोलंकियों ने आपको बनवाया था। नेक्स्ट आपको, ऋग्वैदिक काल में आर्यों लोगों का मुख्य व्यवसाय था आपको खेती करना। नेक्स्ट है आपको, सारनाथ स्तंभ का निर्माण आपको किसने करवाया था? तो अशोक ने सारनाथ स्तंभ का निर्माण करवाया था। तो सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट थे एग्जाम से रिलेटेड। तो हम ऐसा ही वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो पसंद वीडियो को जरूर लाइक कर दे। यदि हमारे चैनल पहली बार है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे। यदि किसी वीडियो का pdf चाहते हैं तो हमारे telegram channel से जरूर जुड़िएगा, जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।